So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज इस वीडियो में IRFC और IRCTC को डिस्कस करेंगे। उससे पहले आप एक इंट्राडे ट्रेडर हो तो बिल्कुल आप हमारे टेलीग्राम चैनल लकीन को ज्वाइन कर सकते हो। उसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। यहाँ पर निफ्टी बैंक निफ्टी के हर चार्ट्स आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे। सो गाइस, यहाँ पर हम देखेंगे कि IRFC में हमें डिविडेंड कब मिल सकता है। तो गाइस, हाईली चांसेस है कि डिविडेंड का अनाउंस जल्द हो सकता है। सो, उसके पीछे का रीज़न क्या है वो हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर पहले हम देख लेते हैं इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉर्पोरेशन में लास्ट ट्रेडिंग सीजन क्या देखने को मिला। लास्ट ट्रेडिंग सीजन की अगर बात करें गाइस तो बिल्कुल स्टॉक में हमें यहाँ पर गिरावट नजर आई है। स्टॉक 25 पैसे तक यहाँ पर गिरता हुआ नजर आया है। 0.93% के बेसिस पे ये गिरावट रही है। 26.55 रुपीज़ के अराउंड आप देख सकते हो स्टॉक यहाँ पर हमें क्लोजिंग देता हुआ नजर आया। वही यहाँ पर लास्ट कुछ टाइम से गिरावट ही नज़र आ रही है। यहाँ पर अगर बात करें 5 दिन के टाइम फ्रेम पर भी, पर पहले थोड़ा साइडवेज रहा, बट उसके बाद एक लेवल स्पेसिफिक लेवल को ये ब्रेक करता हुआ नज़र आ रहा है और उसके बाद यहाँ पर ये शेयर गिरता हुआ दिखाई दे देगा। यहाँ पर अगर देखें गाइस तो यहाँ पर थर्टी फाइव रुपीज़ के अराउंड यहाँ पर गिर रहा है। वही अगर देखें स्टॉक वन मंथ के टाइम फ्रेम पर भी 55 पैसे तक गिरावट यहाँ पर नज़र आ रही है। सिक्स मंथ के टाइम फ्रेम पर पाँच रुपये तक की एक अच्छी बढ़त हमें देखने को मिल रही है। एक ब्रेकआउट के बाद स्टॉक ने काफ़ी अच्छे हायर राइज लगाए थे, बट उसके बाद स्टॉक में आप देखो तो बिल्कुल इंतज़ार ख़त्म होने वाला है कि वैसे इंपॉर्टेंट लेवल को ये सपोर्ट ले रहा है जहां से स्टॉक में बढ़त ही बढ़त हमें देखने को मिलने वाली है। तो वही बढ़ते हैं आगे। वॉल्यूम की बात कर ले, वॉल्यूम बिल्कुल मंडे के दिन बढ़ सकता है। यहाँ पर अगर देखें और लेवल पे सपोर्ट लेने के बाद शेयर में कंटिन्यू एक तगड़ी बढ़त हमें देखने को मिलने वाली है। यहाँ पर आप देखो गाइस तो वन करोड़ से भी ज़्यादा की डिलीवरी स्टॉक में लास्ट ट्रेडिंग सीजन यहाँ पर उठाई गई थी। यस्टरडे की भी मैं अगर बात कर लूँ तो वन करोड़ के अराउंड की डिलीवरी ही यहाँ पर उठाई गई है। तो हाई वॉल्यूम के साथ स्टॉक में यहाँ पर ट्रेड्स लिए जा रहे हैं, शेयर्स को उठाया जा रहा है। यहाँ पर अगर बात कर ले कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े तो 50% लोग बाय करने के लिए कह रहे हैं और 50% लोग यहाँ पर सेल करने के लिए कह रहे हैं। वही अगर आप देखो 50% लोग बिल्कुल यहाँ पर पॉजिटिव हैं और 50% लोग नेगेटिव। सो जिससे मैंने बताया कि क्या डिविडेंड हमें मिल सकता है, तो गाइस हाईली चांसेस है कि हाँ डिविडेंड मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पर आप देखोगे हर साल इंटरिम डिविडेंड और फाइनल डिविडेंड देता है। यहाँ पर अब नव 2022 की अगर बात कर लूँ तो नवंबर और सितंबर के मंथ में यहाँ पर कंपनी की ओर से डिविडेंड दिया गया था। 2021 में अगर आप देखो तो लगभग तीन बार डिविडेंड दिया है, इंटरिम डिविडेंड दो बार दिया है और एक फाइनल डिविडेंड दिया है। तो गाइज़ यहाँ पर 2021 के फरवरी के मंथ में डिविडेंड दिया और इसकी डिविडेंड हिस्ट्री अगर आप देखोगे ज़्यादातर डिविडेंड हमें फरवरी और मार्च में देता हुआ IRFC नज़र आया है। और उसके बाद 2022 में इसने फरवरी ना फरवरी में डिविडेंड दिया ना मार्च में डिविडेंड दिया और एक ही बार इंटरिम डिविडेंड दिया है। तो हाईली चांसेस यहाँ पर बन जाते हैं कि इस बार हमें कहीं ना कहीं जल्द डिविडेंड मिल सकता है। यहाँ पर हो सकता है कि कंपनी जल्द ही डिविडेंड यहाँ पर अनाउंस कर दे, तो एक ऐसी चीज़ हमें देखने को मिल सकती है। लेवल्स इंपॉर्टेंट हैं तो लेवल्स को डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर बिल्कुल ऊपर का लेवल हमने डिस्कस किया था काफ़ी टाइम पहले, उस लेवल को रिस्पेक्ट देता हुआ स्टॉक गिरता हुआ नज़र आ रहा है। यहाँ पर आप देखोगे तो बिल्कुल प्रॉपर रिजेक्शन लेता हुआ ये शेयर गिर रहा है और देखना होगा आगे आ, किस पर्टिकुलर रेंज पे ये शेयर सपोर्ट लेता है, तो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है गाइस। और वही आप देखोगे तो स्टॉक में पहले आ, इन लेवल्स को ध्यान में रखना है। यहाँ से भी ये शेयर गिरता हुआ दिखाई दे रहा है और यहाँ पर आप देखो गाइस तो एक इंपॉर्टेंट रेंज को ये शेयर ब्रेक करता हुआ दिखाई देगा और यहाँ से एक फॉल क्रिएट हो सकता है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पर गिरते गिरते अगर देखो तो twenty six point thirty five rupees के अराउंड ये शेयर सपोर्ट ले सकता है, इस चीज़ को भी आपको ध्यान में रखना है। और यहाँ से एक सपोर्ट लेके शेयर ऊपर की ओर जा सकता है। अगर ब्रेकआउट अगर मिला तो शेयर अगर देखे ट्वेंटी नाइन रुपीज़ के अराउंड ईजी तरीके से मोमेंटम बता देगा, इस चीज़ का ध्यान रखना है। तो इम्पोर्टेंट सपोर्ट लेने वाला है। Twenty six point thirty five rupees का जो लेवल है एक इम्पोर्टेंट सपोर्ट लेवल है। यहाँ पर IRFC की मैं बात कर लूँ, क्योंकि यहाँ पे आप देखोगे तो काफ़ी टाइम पहले स्टॉक में यहाँ से एक फॉल आया था, फिर स्टॉक में यहाँ से एक गिरावट आई थी, फिर यहाँ से एक गिरावट आई, कई बार इन पर्टिकुलर रेंज से स्टॉक यहाँ पर गिरा है। और इसी लेवल को जब इसने ब्रेक किया तो स्टॉक में शानदार लेवल, शानदार टारगेट हमें देखने को मिले। स्टॉक में जैसे ही यहाँ पर हमें ब्रेकआउट मिला तो कुछ ही हफ्तों में 26 से लेके स्टॉक सीधा 36 रुपीज़ तक के हाई इसने लगाए थे। उसके बाद यहाँ पर दो बार रिजेक्शन इसने इस पर्टिकुलर रेंज से लिया और गिरावट यहाँ पर देखने को मिली। और अब फिर से स्टॉक सस्टेन करने आ रहा है twenty six point thirty five rupees के लेवल पे और यहाँ पर ये सस्टेन अगर करता है तो शेयर में फिर से एक अच्छा जंप, एक अच्छी बढ़त हमें देखने को मिल सकती है। तो बिल्कुल हम वेट कर रहे हैं एक अच्छी जंप का, बिल्कुल बड़े टारगेट स्टॉक में अचीव होने वाले हैं। अब बात कर लेते हैं गाइस IRCTC की। तो IRCTC की मैं लास्ट ट्रेडिंग सीजन गिरावट रही है और इसके बारे में हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। Five hundred and ninety eight rupees के अराउंड अगर आप देखते हो तो शेयर यहाँ पर क्लोजिंग देता हुआ नजर आया, छः रुपये बीस पैसे तक की गिरावट रही। और फाइव डेज़ के टाइम फ्रेम पर भी अगर आप देखो तो कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स को ये ब्रेक करता हुआ यहाँ पर दिखाई दे रहा है और बिल्कुल इसी फॉल के कारण स्टॉक अगर देखिए और नीचे जा सकता है। इस ब्रेकडाउन के कारण चार रुपये पचपन पैसे तक आप देख सकते हो गिरावट नज़र आती है। वन मंथ में भी अगर आप देखोगे तो ज़ीरो पॉइंट नब्बे पैसे तक गिरावट है। और सिक्स मंथ की भी अगर मैं बात कर लूँ तो सिक्स मंथ में स्टॉक पैंसठ रुपये तक यहाँ पर गिर चुका है और एक स्पेसिफिक लेवल पे सपोर्ट ले रहा है, यहाँ पर साइडवेज चल रहा है। तो ये लेवल अगर ब्रेक हुआ तो स्टॉक में काफ़ी बड़ी गिरावट आने वाली है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। सो यहाँ पर IRCTC में एक न्यूज़ आ रही है IRCTC sign MOU with UCADA for helicopter ticket booking. So guys, helicopter ticket booking के लिए यहाँ पर IRCTC ने UCADA के साथ यहाँ पर एक अलायंस किया है और एक डील एग्रीमेंट साइन किया है हेलीकॉप्टर टिकट बुकिंग के लिए। तो एक अच्छी चीज़ यहाँ पर देखने को हमें मिल रही है। वॉल्यूम की बात कर लें तो लास्ट ट्रेडिंग सीजन 11 लाख से भी ज़्यादा की डिलीवरीज उठाएगी और 6 लाख के अराउंड का कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिलता है। और लास्ट ट्रेडिंग सीजन यानी परसों के दिन की बात करूँ 12 लाख का ट्रेड बिल और 6 लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी है। और लेवल्स डिस्कस कर लेते हैं। लेवल्स की बात कर लूँ तो डे वन टाइम फ्रेम पर हम पहले देखें तो IRCTC एक इम्पोर्टेंट लेवल पे सपोर्ट ले रहा है। पहले स्टॉक ने यहाँ पर सपोर्ट लिया और यहाँ से स्टॉक ने सपोर्ट लेके एक अच्छा जंप लगा, फिर शेयर ऊपर की ओर गया और इस पर्टिकुलर रेंज से आप देखोगे तो एक रिजेक्शन ले रहा है। पहले यहाँ से रिजेक्शन, यहाँ से, यहाँ से, कई बार इन पर्टिकुलर रेंज से रिजेक्शन इसने लिया, फिर नीचे आके यहाँ पर सपोर्ट लिया, फिर यहाँ पर सपोर्ट लिया, फिर यहाँ पर सपोर्ट लिया और फिर यहाँ पर ये सपोर्ट ले रहा है। बट वही अगर ये सपोर्ट लेवल ब्रेक होता है तो स्टॉक में एक बड़ा फॉल क्रिएट हो सकता है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। बट यहीं पे सपोर्ट लेके कई बार इसने अच्छे हाई राइज लगाए तो यहाँ से भी एक अच्छा जंप हमें देखने को मिल सकता है, इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। और कल के लिए यानी मंडे के लिए जो लेवल्स है एक इंपॉर्टेंट क्रूशियल लेवल पे IRCTC यहाँ पर खड़ा है। ए लेवल ब्रेक हो चुका है, यानी जो गिरावट है और वो दो, दो से तीन रुपये तक की हो सकती है और यहाँ पर सपोर्ट लेके शेयर ऊपर की ओर जा सकता है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर भी आप देखोगे बड़े टाइम फ्रेम पर भी वन वीक के टाइम फ्रेम पर एक falling wedge type pattern create हुआ है, स्टॉक में ब्रेकआउट है और मुझे कहीं ना कहीं लगता है कि ये इस पर्टिकुलर रेंज पे सपोर्ट लेने की कोशिश करेगा। जहाँ से पहले गिरावट आई थी यहाँ से सपोर्ट लेके ऊपर गया था, तो हो सकता है यहाँ पर सपोर्ट लेके ऊपर जाए, तो कुछ ऐसी चीज़ें भी हमें देखने को मिल सकती है, तो इन चीज़ों का भी ध्यान रखना है। सो, काफ़ी कुछ बातें हम इस पर्टिकुलर वीडियो में कर चुके हैं IRFC IRCTC को लेकर। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और कोई भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एक बार एनालिसिस कर लेना। Thank you.